नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विमल सिंह, Balaji Study Adda में आपका स्वागत है। लेखपाल और SUPERTET के लिए हम आपको जीके जीएस और हिंदी के प्रश्न करा रहे हैं। तो इसी सेट के हमने हिंदी के प्रश्न इससे पहले देखे थे, साइड में बटन पिछला वाला वीडियो आपको मिल जाएगा। आज हम देखेंगे इसी के ही जीके जीएस के प्रश्न, तो टोटल 25 प्रश्न होंगे। चलिए शुरू करते हैं प्रश्न नंबर 51 से। प्रश्न आपका है, किस वेद में प्राचीन युग की संस्कृति के बारे में सूचना जो है वो दी गई है? सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद या फिर ऋग्वेद। तो बताइए इनमें से कौन सा जो है वो सही होगा। कौन सा वेद है जिसमें प्राचीन वैदिक युग की संस्कृति के बारे में सूचना जो है वो दी गई है? आंसर की बात करते हैं इन चारों में से, तो आपका ऑप्शन यहाँ पर ऋग्वेद जो है वो सही होगा। और सबसे प्राचीनतम अगर वेद की बात करें तो भी आपका ऋग्वेद ही है, ये भी क्वेश्चन यहाँ से पूछा जाता है। और प्राचीन वैदिक युग की संस्कृति की बात करें तो भी आपका ऋग्वेद ही यहाँ पर ऑप्शन सही होगा। तो ऑप्शन डी वाला यहाँ पर सही हो जाएगा। 52 प्रश्न है कि भारत में जो मूर्ति पूजा है उसका आरंभ कब से जो है वो माना जाता है? मौर्य काल से, गुप्त काल से, वैदिक काल से या सिंधु सभ्यता से? बताइए इनमें से कौन सा जो वो सही होगा। तो ऑप्शन एबीसीडी में से कौन सा सही होगा? मौर्य काल, गुप्त काल, वैदिक काल या फिर सिंधु सभ्यता। आंसर की बात करते हैं तो जो सिंधु सभ्यता है वहां से ही आपको जो मूर्ति पूजा है उसका आरंभ जो है वो देखने को मिलता है। और यहाँ पर जो वैदिक काल लिखा है ये आपका नहीं होगा, इस चीज का ध्यान रखिएगा। तो आपका सिंधु सभ्यता यहाँ पर सही होगा। अगला प्रश्न है 53 कि 1739 ईस्वी में कौन सा स्थल है जिसके निकट मुगल तथा नादिर शाह सेनाओं के बीच युद्ध हुआ था? पानीपत, सोनीपत, करनाल या फिर दिल्ली। तो बताइए 1739 में हुए जो युद्ध है उसकी बात यहाँ पर जो है वो पूछी गई है। पानीपत, सोनीपत, करनाल या दिल्ली। आंसर की बात करते हैं तो यहाँ पर आपका ऑप्शन करनाल जो है वो बिल्कुल सही होगा। कब हुआ था? 1739 में, तारीख थी 24 फरवरी की। और ये जो युद्ध हुआ था ये नादिर शाह और मुगल जो बादशाह हैं, ये डायरेक्ट नाम देखने को मिल जाता है, तो मोहम्मद शाह और नादिर शाह इनके मध्य जो है वो लड़ा गया था। नादिर शाह के आक्रमण से भयभीत होकर जो मोहम्मद शाह था वो अन्य शासक भी इसमें जो है वो शामिल हो गए थे, पर इतना डिटेल में आपसे नहीं पूछा जाता है। बेसिकली आपसे तारीख पूछी जाती है किसके इसके बीच हुआ था, ये दोनों चीजें आपको याद रखनी है। और इसमें जीता कौन था? तो नादिर शाह जो है इसकी सेना जो है वो जीती थी। लगभग 3 घंटे तक ये युद्ध चला था। अगला देखते हैं आपका प्रश्न 54, अशोक के जो शिलालेख हैं उनको पढ़ने वाला पहला अंग्रेज कौन था? James Prinsep, Harry Smith, John Tower या फिर रिचर्ड जॉन। कौन सा इनमें से सही होगा?
अशोक के शिलालेख को पढ़ने वाला प्रथम अंग्रेज। आंसर की बात करते हैं तो आपका ऑप्शन यहाँ पर जेम्स प्रिंसेप जो है वो सही होगा। 1837 का समय था जिसमें जेम्स जो प्रिंसेप है इन्होंने जो शिलालेख है अशोक के शिलालेख है इनको जो है वो पढ़ा था। पर अगर बात करें शिलालेख की जो है वो खोज किसने की थी तो फैंथलर थे। 1750 में फैंथलर जो है उन्होंने जो है वो खोज की थी। तो खोज करना अलग है पर उसको पढ़ पाना वो जो है वो अलग है। अगला देखते हैं 55 प्रश्न कि भाखड़ा जो है वो भांगड़ा कहाँ का नृत्य है? दिल्ली, पंजाब, हरियाणा या फिर राजस्थान। तो बहुत ही आसान सा प्रश्न है, आप सभी जानते हैं कि भांगड़ा कहाँ का नृत्य है। बिल्कुल आपका ऑप्शन यहाँ पर पंजाब जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला है डांडिया कहाँ का प्रसिद्ध जो है वो नृत्य है? झारखंड, महाराष्ट्र, गुजरात, असीम। बताइए इनमें से कौन सा जो है वो सही होगा। तो डांडिया जो है आपका आंसर की बात करते हैं गुजरात का जो है वो नृत्य। आप देखते हैं ना दो छड़ी टाइप की होती है, उससे आपस में जो है वो साउंड प्रोड्यूस करके जो है वो नृत्य किया जाता है। तो सी वाला आपका ऑप्शन यहाँ पर जो है वो सही होगा। अगला देखते हैं 57 प्रश्न कि हिमालय के स्थान पर कौन सा सागर जो है वो विद्यमान था पहले को? टेथिस सागर, मृत सागर, अरब सागर या फिर लाल सागर। हिमालय के स्थान पर कौन सा सागर जो है वो विद्यमान था? आंसर की बात करते हैं इन चारों में तो टेथीज सागर आपका जो है यहाँ पर सही होगा। टेथीज सागर जो है आपका विद्यमान था। अगला प्रश्न आपका बहुत पूछा जाता है तारे के रंग के सूचक के संदर्भ में कि जो तारे का रंग होता है वो किसका सूचक होता है? उसके पृथ्वी से दूरी का, उसके टेम्परेचर का, या फिर उसकी ज्योति का, या फिर अंधकार का। तो बताइए इनमें से कौन सा जो है वो सही होगा। तारे का रंग सूचक है उसकी पृथ्वी से दूरी, उसके ताप, उसकी ज्योति या फिर अंधकार। आंसर की बात करते हैं तो जो तारे का रंग होता है वो उसके टेम्परेचर का सूचक होता है, तो उसके ताप का आपका ऑप्शन यहाँ पर जो है वो बिल्कुल सही होगा। अगला आपका प्रश्न है कि मृदा क्षरण अपरदन अधिक होता है जब कम वर्षा होती है, अधिक वर्षा होती है, जब वर्षा होती ही नहीं है तब, या मौसम खराब होने की स्थिति में। तो मृदा क्षरण क्या होता है, अपरदन क्या होता है? मिट्टी का कटाव होता है। और मिट्टी का कटाव कब होगा? जब वर्षा कम होगी या ज्यादा होगी। तो आप जाहिर सी बात समझ रहे हैं कि जब वर्षा ज्यादा होगी तो अधिक भारी वर्षा जो है, जो जल होता है वो अपने साथ साथ जो नीचे की भूमि होती है उसको भी काटते हुए चलता है और तब स्थिति पैदा होती है मृदा क्षरण या अपरदन की। तो बी वाला आपका ऑप्शन यहाँ पर सही होगा। अगला है आपका कि लोकसभा के लिए सबसे पहले आम चुनाव कब आयोजित जो है वो हुए थे? 1952 से 53, 1950 से 1951 या 51 से 52 या 56 से 57, कौन सा इनमें से सही होगा?
लोकसभा के लिए सबसे पहले आम चुनाव। आंसर की बात करते हैं तो उन्नीस सौ इक्यावन से बावन ये वाला जो समय है ये आपका जो है वो सही होगा। तारीख थी यहाँ पर इक्यावन की 25 अक्टूबर की, 25 अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यावन और बावन की 21 फरवरी थी। वैसे तो आपको सन ही पूछा जाता है और ये दो जो आपके सन है वो किससे संबंधित है? पहले आम चुनाव से संबंधित। और ये उन्नीस सौ सैंतालीस में स्वतंत्रता जब मिली थी उसके बाद लोकसभा के पहले चुनाव जो है वो थे। अगला देखते हैं 61 प्रश्न, उपराष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल में शामिल हैं राज्यसभा और लोकसभा के सदस्य, सिर्फ जो है वो लोकसभा के सदस्य, या फिर सिर्फ राज्यसभा के सदस्य, या राज्यसभा और लोकसभा के निर्वाचित सदस्य, कौन सा इनमें से जो है वो सही होगा? इन चारों में से आंसर की बात करते हैं तो उपराष्ट्रपति के निर्वाचक जो मंडल होता है उसमें संसद के दोनों सदस्य होते हैं, तो लोकसभा सिर्फ वाले ऑप्शन तो ऐसे ही कट जाएंगे, निर्वाचित सदस्य ना होकर राज्यसभा और लोकसभा के सदस्य आपका जो है यहाँ पर सही होगा। और दोनों सदनों के जो सदस्य हैं ये मिलकर जो इनसे निर्वाचक गण होता है उनके द्वारा बनने वाला जो निर्वाचक गण होता है उसके द्वारा आनुपातिक प्रतिनिधित्व पद्धति, इसके अनुसार एकल संक्रमणीय मत द्वारा जो है ये चुनाव जो है वो संपन्न होते हैं, निर्वाचक जो है वो निर्वाचन कंप्लीट होता है। और ऐसे में जो निर्वाचन होता है उसमें जो प्रक्रिया होती है वो गुप्त होती है, इस चीज को भी आप ध्यान रख सकते हैं। अगला देखते हैं 62 प्रश्न कि पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? 10 दिसंबर, 5 जून, 11 जून, 9 जून, कौन सा सही होगा? तो आप सभी जानते हैं कि पर्यावरण दिवस 5 जून को जो है वो मनाया जाता है। और इस बार जो 2021 में आपका पर्यावरण दिवस मनाया गया था इसकी थीम क्या थी ये भी आपको जो है वो पता होनी चाहिए। तो थीम आपकी थी ecosystem restoration, E C O ecosystem, इसको रिस्टोर किया जाए तो R E S T O R A restoration, यहाँ पर थोड़ा सा आपस में मिक्स हो गया, T O R A T I O N restoration. तो ये जो है 2021 की जो है वो थीम थी। अगला देखते हैं प्रश्न, तो 63 प्रश्न आपका अगला है कि भारत रत्न से सम्मानित होने वाली पहली महिला जो है वो कौन थी? कस्तूरबा गांधी, इंदिरा गांधी, मदर टेरेसा या फिर अरुणा आसफ अली। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बताइए इनमें से कौन सा सही होगा। भारत रत्न से सम्मानित होने वाली पहली महिला।
आंसर की बात करते हैं इन चारों ऑप्शन में से, तो आप सभी जानते हैं इंदिरा गांधी जी जो है, बी वाला आपका ऑप्शन जो है यहाँ पर सही होगा। तो आपका ऑप्शन यहाँ पर डी वाला जो है वो सही हो जाएगा। प्रधानमंत्री के पद पर जो है वो रह चुकी है 1966 से 77 के बीच में, तो वो भी आप याद रख सकते हैं। अगला देखते हैं 64 प्रश्न कि वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की साक्षरता दर कितने परसेंट थी। यहाँ से क्वेश्चन आपका आ चुका है, अभी पेट वाला एग्जाम हुआ था या किसमें ये जो है वो पूछा गया था, तो बताइए इनमें से कौन सा सही होगा। साथ ही साथ वीडियो पसंद आए तो लाइक सभी लोग अवश्य करते रहिएगा, इस प्रकार अच्छे अच्छे प्रश्न हम प्रैक्टिस जो है वो करते हैं, तो बस लाइक सभी लोग अवश्य जो है वो करते रहिएगा। तो बताइए 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की साक्षरता दर कितने प्रतिशत जो है वो थी। आंसर की बात कर लेते हैं इन चारों में से, तो आपका ऑप्शन, ऑप्शन यहाँ पर सी वाला जो है वो सही होगा, यानी कि 74.04% आपका यहाँ पर बिल्कुल सही होगा। तो ये क्वेश्चन ध्यान रखिएगा, पूछा जा चुका है एक बार, तो हो सकता हो फिर से किसी ना किसी एग्जाम में रिपीट हो जाए। अगला 65 प्रश्न है कि जब कोई नाव नदी से समुद्र में जो है वो प्रवेश करती है तो उस स्थिति में जो है क्या होता है, अपरिवर्तित रहती है। तो उसके लेवल की बात हो रही है, इस चीज को समझिएगा कि कोई नाव नदी से समुद्र में प्रवेश करती है तो अपरिवर्तित रहती है, थोड़ी सी डूब जाती है, ऊपर उठना या डूबना नाव के पदार्थ पर डिपेंड करता है, या थोड़ी ऊपर की ओर जो है वो उठ जाती है। कौन सा इनमें से जो है वो सही होगा। आंसर की बात करते हैं तो इन चारों में से आपका ऑप्शन यहाँ पर थोड़ी सी ऊपर की ओर उठ जाती है, ये वाला आपका ऑप्शन डी वाला यहाँ पर जो है वो सही हो जाएगा। ये क्वेश्चन मैंने साइंस में भी आपको पहले कराया हुआ है। 66 वाला प्रश्न है आपका, रॉकेट किस सिद्धांत पर कार्य करता है। यही वाला क्वेश्चन जो है हमने इससे पहले पूछा भी था आपसे। न्यूटन का दूसरा नियम, तीसरा नियम, न्यूटन का पहला नियम या फिर आर्किमिडीज का सिद्धांत, ये आपका जा लिखा हुआ है। तो बताइए इनमें से कौन सा जो है वो सही होगा। तो लगभग सभी ने आंसर इसका सही दिया था, ये वाली पिछली वाली क्लास में हमने आंसर पूछा था। तो न्यूटन का जो, तो आंसर आपका यहाँ पर न्यूटन का तीसरा नियम जो है आपका बिल्कुल सही होगा। न्यूटन के तीसरे नियम को ही हम क्रिया प्रतिक्रिया का नियम भी जो है वो कहते हैं। क्रिया प्रतिक्रिया का नियम किसे कहते हैं, इस तरीके से क्वेश्चन भी जो है वो पूछा जाता है। क्रिया प्रतिक्रिया मतलब जितना आप धक्का किसी चीज को दे रहे हैं वापस भी आप पर उतना जो है वो बल लगता है। रॉकेट में भी क्या होता है, जब नीचे की ओर आप देख, देखते हैं प्रेशर पड़ता है तभी वो ऊपर की ओर उठता है, तो वही सेम चीज यहाँ पर भी जो है आपकी फॉलो होती है। तो न्यूटन का तीसरा नियम आपका यहाँ पर सही होगा। अगला 67 प्रश्न है कि सूर्य प्रिय पौधे हैं, फोटोग्राफ्स, हेलियोफाइट्स, हेलोफाइट्स या फिर सियोफाइट्स, कौन सा इनमें से जो है वो सही होगा।
सूर्य प्रिय पौधे जो हैं वो कौन से हैं? आंसर की बात करते हैं तो इन चारों में से आंसर की बात करते हैं तो हेलियोफाइट्स आपका जो है ये सूर्य प्रिय पौधे जो है वो होते हैं। आपका ऑप्शन बी वाला यहाँ पर सही होगा। अगला 68 प्रश्न है, इनमें से कौन सा तत्व सर्वाधिक विद्युत ऋणात्मक होता है? क्लोरीन, सोडियम, फ्लोरीन या फिर ऑक्सीजन? तो बताइए इनमें से कौन सा तत्व सर्वाधिक विद्युत ऋणात्मक जो है वो होता है। आंसर की बात कर लेते हैं इन चारों में से, तो आप क्या कहेंगे? आपका आंसर यहाँ पर आपका फ्लोरीन जो है वो होता है। फ्लोरीन जो है आपका सबसे ज्यादा विद्युत ऋणात्मक तत्व आता है। ये क्वेश्चन आपका विज्ञान में काफी बार रिपीट होता है। और जो फ्लोरीन है ये सब आते किसमें? तो हेलोजन्स में जो है वो आते हैं। फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन ये सब किसमें आते हैं? तो हेलोजन जो है इसमें आते हैं। विद्युत ऋणात्मकता का प्रभाव कैसे पड़ता है? जैसे एक समूह होते हैं उसमें हम जैसे जैसे आगे बढ़ते हैं तो परमाणु आकार जैसे जैसे बढ़ता है उसके साथ साथ जो विद्युत ऋणात्मकता है वो आपकी घटती जाती है। तो इस प्रकार से अगर आपको सभी हेलोजन्स में क्रम लगाना होगा तो फ्लोरीन में अगर सबसे ज्यादा है तो उसके बाद क्लोरीन का नंबर आएगा, उसके बाद ब्रोमीन का नंबर आएगा, उसके बाद आयोडीन का नंबर आएगा। इस प्रकार से आप क्रम में भी जो है इन्हें लगा सकते हैं। अगला देखते हैं 69 प्रश्न कि मस्तिष्क का मुख्य सोचने वाला जो भाग होता है वो कौन सा होता है? ये भी क्वेश्चन काफी अच्छा है। बताइए, पश्च मस्तिष्क या फिर अग्र मस्तिष्क, मध्य मस्तिष्क या अधश्चेतक, कौन सा इनमें से जो है वो सही होगा? मस्तिष्क का मुख्य सोचने वाला भाग किसे कहते हैं? आंसर की बात करते हैं तो आपका ऑप्शन में देखिए यहाँ पर प्रामस्तिष्क नहीं दिया हुआ है तो अग्र मस्तिष्क के साथ जाएंगे। अगर देखिए ऑप्शन में आपको प्रामस्तिष्क दिया होता तो आपका आंसर प्रामस्तिष्क जो है वो सही होता, क्योंकि जो प्रामस्तिष्क है ये इसी अग्र मस्तिष्क का एक प्रमुख हिस्सा होता है। तो अगर मानव मस्तिष्क के मुख्य सोचने वाला हिस्से की बात करें तो आपका प्रामस्तिष्क ही जो है वो होता है। ये मस्तिष्क का बड़ा और बाहरी भाग होता है, पढ़ने, सोचने, सीखने, बोलने, भावनाओं के संबंध में चलने जैसी मतलब सभी मांसपेशी गतिविधियां इनको भी नियंत्रित करने का काम जो है ये करता है। तो ये आपका मुख्य सोचने वाला भाग होता है। बी वाला आपका आंसर यहाँ पर सही होगा। सत्तर प्रश्न है, भारत द्वारा निर्मित सुपर कंप्यूटर जो है वो कौन सा है? पेन्हा थ्री, जे एट, परम टेन थाउजेंड या टी थ्री ए? बताइए इनमें से कौन सा जो है वो आपका सही होगा। भारत द्वारा निर्मित सुपर कंप्यूटर जो है वो कौन सा है? आंसर की बात करते हैं तो देखिए ऑप्शन के अकॉर्डिंग तो हम यहाँ पर परम टेन थाउजेंड के साथ जा सकते हैं, पर एक्चुअल में टेन थाउजेंड नहीं, आपका एट थाउजेंड था। परम एट थाउजेंड जो है ये आपका भारत द्वारा निर्मित सुपर कंप्यूटर जो है वो था।
और ये पहला सुपर कंप्यूटर था, इस पॉइंट को भी आप जो है वो याद रख सकते हैं। यहाँ पर हम ऑप्शन प्रश्न में पहला वर्ड और जोड़े दे रहे हैं, तब आपका प्रश्न मॉडिफाई भी हो जाएगा और सही भी हो जाएगा, तो इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। भारत द्वारा निर्मित पहला सुपर कंप्यूटर परम 8000 जो है वो था। यहाँ पर एक्चुअल में ये ना पूछ करके केवल भारत द्वारा निर्मित ही पूछ लिया गया है, इसलिए हो सकता है इस तरीके से दिया हो। 71 प्रश्न देखते हैं, कंप्यूटर अपनी शक्ति प्राप्त करता है शुद्धता से, स्मृति से, अपनी गति से या फिर सभी से। तो बताइए कौन सा जो है वो सही होगा। आंसर की बात करते हैं तो कंप्यूटर अपनी शक्ति जो है वो, आंसर की बात करते हैं तो शुद्धता से भी, स्मृति से भी, गति से भी, तीनों ही चीजें आ जाएंगी, ये सभी आपका ऑप्शन सही होगा। अगला प्रश्न है, विश्व में केले का सबसे ज्यादा उत्पादन करने वाला जो है वो आपसे पूछा गया है, देश कौन सा है? श्रीलंका, भारत, पाकिस्तान, नेपाल। बताइए इनमें से कौन सा जो है वो सही होगा। विश्व में केले का उत्पादन करने वाला, तो इन चारों में से आपका आंसर भारत जो है वो सही हो जाएगा। भारत जो है विश्व में केले का सबसे ज्यादा उत्पादन करने वाले देश में आता है। 73 प्रश्न है, इनमें से किसके, किसने जो है वो किसके नाम पर अमेरिका का नामकरण जो है वो किया गया? अमेरिको वेस्पुसी या फिर मैगलन या कोलंबस या इनमें से कोई नहीं। तो इन चारों में से आंसर की बात करते हैं, आपका पहला ऑप्शन अमेरिको वेस्पुसी जो है ये आपका सही होगा। वेस्पुच्ची करके है इनका नाम, कहीं कहीं देखने को मिलता है, और ये जो है इटली के जो है वो थे। तो आपका 1507 में अमेरिका का नाम इनके नाम पर जो है वो रखा गया था। कहीं कहीं यही लिखा रहता है, कहीं कहीं चा आधी चा बड़ी की मात्रा उस तरीके से लिखा रहता है, बाकी आप पहचान लेंगे। सेकंड लास्ट प्रश्न है 74, द सैटेनिक वर्सेस के लेखक जो है वो कौन है? राममूर्ति, जॉन ग्रिशम, कुशल दास, सलमान रश्दी। बताइए कौन सा सही होगा। द सैटेनिक वर्सेस के लेखक। आंसर की बात करते हैं तो ये जो है वो सलमान जो रश्दी हैं इनकी प्रमुख पुस्तक में आती है। डी वाला आपका ऑप्शन यहाँ पर जो है वो सही होगा। अगला और इस वीडियो का लास्ट प्रश्न देखते हैं, इसके बाद एक प्रश्न हम आपसे भी जो है वो पूछेंगे, जैसे कि सभी वीडियो में हम आपसे एक नए प्रश्न पूछते हैं। इसके अलावा चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके अवश्य जुड़ जाइएगा, वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर जो है वो करते रहिएगा। प्रश्न आपका 75 है कि भारत के किस स्थान पर देश के पहले कृत्रिम रबर संयंत्र का उद्घाटन जो है वो किया गया? पानीपत, पुणे, जालंधर, पंजाब। बताइए इनमें से कौन सा सही होगा। और जो वीडियो आप देख रहे हैं इसकी टाइमिंग दोपहर के 3 बजे की है और एक लाइव टाइमिंग शाम के 8 बजे की भी है, जिसमें हम SUPERTET के लिए जो है वो टॉपिक वाइज वीडियो देख रहे हैं और साथ ही साथ प्रश्नों की भी प्रैक्टिस कर रहे हैं। तो लाइव आकर भी वीडियो आप देख सकते हैं, प्रश्नों की प्रैक्टिस कर सकते हैं। बताइए इनमें से कौन सा सही होगा। आंसर की बात करते हैं तो आपका ऑप्शन पहला वाला यहाँ पर पानीपत जो है वो सही होगा। हरियाणा के अंतर्गत पानीपत आता है, इसमें देश के पहले कृत्रिम रबर संयंत्र जो है इसका उद्घाटन जो है वो किया गया था।
सभी प्रश्न हुए हमारे समाप्त। अब एक प्रश्न आपके लिए भी, जैसे कि सभी वीडियो में हम आपसे एक नए प्रश्न पूछते हैं। तो ये है आपका इस वीडियो का प्रश्न। इसके बाद वाले सेट से हिंदी के लिए कि अध्यादेश जो शब्द है इसकी संधि जो है वो कौन सी होगी। ए ऑप्शन है दीर्घ, बी ऑप्शन है वृद्धि, सी ऑप्शन है जड़ और डी ऑप्शन है गुण। तो इन चारों में से कौन सा सही होगा अपना आंसर वीडियो के मेन कमेंट में टाइप करके बताइएगा। आज वीडियो में इतना ही रखते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नए प्रश्नों के साथ, नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।